नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की किवोकास्ट एलकेड सिरप का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, किवोकास्ट एलकेड सिरप को कैसे लेना चाहिए, और किवोकास्ट एलकेड सिरप की वज़से क्या side effects हो सकते हैं. और यहां भी डिसकस करेंगे की किवोकास्ट एलकिट सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. किवोकास्ट एलकिट सिरप के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है. किवोकास्ट एलकिट सिरप के अंदर salt composition लिवोसेट्रिजीन और मॉन्टेलुकास्ट होता है. लिवोसेट्रिजीन एक एंटी हिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है, जिसका उप्योग सर्दी जुखाम नजला और एलरजी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है. और मॉन्टेलुकास्ट अस्थमा की व सिरप का उप्योग बच्चों में अस्थमा होने पर सर्दी जुखाम नजला और एलरजी के लक्षणों को ठीक करने के लिए किवोकास्ट अल्किड सिरप का उप्योग किया जाता है. सर्दी जुखाम एलरजी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, नाक का होना, आंखों से पानी आना, आक, नाक या गले में खुजली होना, छींत आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आधी लक्षणों से राहत पाने के लिए किवोकास्ट अल्किड सिरप का उप्योग किया जाता है. डॉक्तर क्रोनिक अर्टिकेरिया होने पर यानी तवच पर पुरानी खुजली की समस्या होने पर, तवचा पर एलर्जी होने पर और तवचा पर रैशेस होने पर भी किवोकास्ट अल्किड सिरप को लेने की सलाह दे सकता है. बधुमखी या किसी अन्यकम जहरीले जानवर के काटने की वजह से कुई तवचा पर रैशेस, सूजन और खुजली को ठीक करने के लिए भी डॉक्तर किवोकास्ट अल्किड सिरप को लेने की सलाह दे सकता है. साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर बच्चों में किवोकास्ट अल्किड सिरप की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ प दिक आना, नाक से खून आना, गले में खराश होना, दस्त होना, कब्स होना और उल्टी आने का मन होना आधी साइड इफेक्ट्स किवोकास्ट एलकिड सिरप की वज़़ से हो सकते हैं। दॉक्तर 2.5 मिलिलीटर किवोकास्ट एलकिड सिरप को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। किवोकास्ट एलकिड सिरप की दोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको किवोकास्ट एलकिड सिरप को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि किवोकास्ट एलकिड सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। दो साल से कम उम्र के बच्चों को किवोकास्ट एलकिड सिरप को देना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए दो साल से कम उम्र के बच्चों को किवोकास्ट एलकिड सिरप को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए। वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में किवोकास्ट एलकिड सिरप को लेने के बाद ज्यादा नींद नहीं आती है। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को किवोकास्ट एलकिड सिरप को लेने के बाद नींद अधिक आती है। तो ऐसे व्यक्तियों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवशकता होती है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका किवोकास्ट एलकिज सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं प्र कर दोसा है से सल्चॉ बा пожल वीडियो कि चीडियो को यीडियो आपका दő में, तो आपका के लिए सकते हैं.